बॉलिवुड के चार सक्सेस्फुल आक्ट्रिसेज में रानी मुखटी जोही चावला, नगमा और तब्बु का नाम शुमार है जिन होनी अपने फिल्मों में जबरदस्त अभिनेकर ना सिर्फ बॉलिवुड पर रास किया है बल्कि अपनी लाजवाब खुबसूरती से अच्छी अच्छी अक्ट्रिसेज को भी पीछे छोड़ दिया है जिसके चलते सभी अक्ट्रिसेज इनसे बहुत जोलती है लेकिन दोस्तों कि आपको मालूम है कि सभी अक्ट्रिसेज को जलाने वाली ये चारो हुसन परियान तो खुद एक अक्ट्रिस से इतनी जलती है कि उनके शकले तक देखना पसंद नहीं करती और पीट पीछे उनके चुगली करती है दो आकरकार कौन है वो अक्ट्रिसेज और क्यों ये चारो उनसे जलती है आईए जानते हैं इसी बारे में बॉलिवुड के खुश्णुबा आक्ट्रिस राने मुखर जी जो ही चावला नगमा और तपू जिस ब्यूटिफुल आक्ट्रिस से बेहत जलती है वो लाजवाब आक्ट्रिस है उर्मिला माथोटकर तो चलिए जानते हैं कि ये चारो उनसे क्यों जलती है नमबर वन रानी मुखर जी बड़े पर अपनी काम्याबी का पर्चम लहराने वाले आक्ट्रिस रानी मुखर जी उर्मिला माथोटकर से इसलिए जोलती हैं क्योंकि ये दोनों ही 90's के दश्रक की अभिनेत्रिया है और उस दश्रक में उर्मिला ने इन्हें बराबरी की टक कर देते हुए हमेशा पीछे चोड़ा है जिसवजे से आक्ट्रिस रानी माथोटकर इनकी जलने की वज़ा बन गई नमब टू जोही चावला हमेशा सभी से प्यार करने वाली आक्ट्रस जोही चावला भी आक्ट्रस उर्मिला माथोरकर से इसलिए जोलती है क्योंकि उर्मिला इनसे ज़ादा खुब सुरत है इसलिए उनकी तरफ लोग ज़ादा ट्रक्ट होते हैं और जूही को कोई पूछता तक नहीं है इसलिए यह न सिर्फ आक्ट्रिस और माथूरकर से जुलती हैं बलकि उनसे बेहत नफरत भी करती है नमबर त्री नगमा यू तो आज आक्ट्रिस नगमा के पास कोई काम नहीं है और ना ही आक्ट्रिस उर्मिला के पास फिर भी आक्ट्रिस उर्मिला माथुरकर से इसलिए जलती है क्योंकि उनके पास करोडों के पैसे हैं और किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है जो आज काम ना ह अर्मिला माधुरकर से जलने वाली आक्ट्रिस तब्बू भी है जो उर्मिला का नाम सुनते ही आगबुला हो जाती है क्योंकि उर्मिला के शादी बहुत बड़े बिसनसमैन मोहिसन अक्तर मीर से हुई है जो इन्हें बहुत खुश रगते हैं और किसी चीज की कोई कमी नहीं होने देते और तब्बू की तो अभी शादी भी नहीं हुई है इसलिए अक्ट्रिस उर्मिला माधुरकर से बहुत जलती है तो दोस्तों क्या अक्ट्रिस उर्मिला माधुरकर से इन अक्ट्रिस को जलना चाहिए या नहीं अब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ह ये तमाम खबरें पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें.